अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप Tarot Reading को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखेंगे जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है थ्री ऑफ वॉइसेस। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या जुलाई स्टार्टिंग में कोई चीज़ आपको थोड़ी सी या फिर कुछ के लिए हो सकता है ज़्यादा तकलीफ दे रही है, परेशान कर रही है, एक हर्ट आप महसूस कर रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, रीज़न सब लिए उसके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके पर्सनल फ्रंट में कोई ऐसी चीज़ हो रही है जिसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके Partner का बिहेवियर, एटीट्यूड या फिर उनकी कोई बात आपको हर्ट कर रही है, परेशान कर रही है। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि ये आपकी पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मंथली रीडिंग है। और मंथली रीडिंग में भी जुलाई स्टार्टिंग की ये कार्ड ज़्यादा बात करता है। और डीपर लेवल के लिए इन डिफेंसिव का कार्ड कहता है शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ आप थोड़ा सा अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं। आपके मन में ख्याल आ सकता है कि बस बहुत हो गया, आप बहुत हर्ट हो गए हैं, अब और आप खुद को नहीं हर्ट कर सकते हैं, तो खुद को कैसे प्रोटेक्ट करें, आप उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं। और यही रीज़न रह सकता है या फिर कोई और भी रीज़न हो सकता है। आप चीज़ों से आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। व्हेन ऐसे चीज़ों से आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आप ट्रैवल कर रहे हैं, Out of the city, out of the country, you know आप जा रहे हैं। और रीज़न अगेन कोई भी हो सकता है, लेकिन कुछ के लिए ये भी एक रीज़न हो सकता है कि भाई Partner से थोड़ा सा डिस्टेंस कर लें, जगह को बदल दें ताकि थोड़ा बेटर फील करेंगे। और कुछ के लिए हो सकता है कि you know Partner से आप किसी लेवल पे डिस्टेंस कर रहे हैं या फिर इस Relationship को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, या ये भी हो सकता है कि आपके मन में ख्याल आ रहा है कि भाई Partner के साथ बहुत दूर तक नहीं चलेगा, Partner के साथ एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी नहीं आएगी। तो देखिए किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं, एक मूवमेंट फॉरवर्ड आप करना चाह रहे हैं अगेन या फिर कर रहे हैं। और कहीं यही चीज़ या कोई और भी चीज़ हो सकती है, आपको थोड़ी सी रेस्टलेसनेस, थोड़ी सी एंक्शियस एनर्जीज भी दे रही है। डीपर लेवल के लिए लायर का कार्ड कहता है या तो आप अपने Partner के साथ एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहे हैं, और देखिए आपका रीज़न बहुत जस्टिफाइड हो सकता है, यानी कि बहुत वैलिड रीज़न हो सकता है। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई वो आप आपके सच को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं या फिर उनमें आपके सच को सुनने की क्षमता नहीं है, और इसीलिए खाम खा खा एक you know drama हो या फिर इश्यूज मसले हों, उनको अवॉइड करने के लिए आप किसी लेवल पे किसी तरीके से झूठ बोल रहे हैं। या फिर देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपका इंटेंशन इतना ठीक नहीं है, आप जानबूझ के झूठ बोल रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि लियोज आपको ऐसे लग रहा है कि Partner आपके साथ ट्रांसपेरेंट नहीं है, Partner किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का झूठ आपसे बोल रहे हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज जस्टिस रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इसका भी रीज़न सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है लियोज आपको लग रहा है कि आप अपने Partner के साथ इतने फेयर नहीं रहे, और यहाँ पे देखिए लायर के कार्ड में हमने देखा ही कि या तो आप झूठ बोल रहे हैं या फिर आपको लग रहा है Partner झूठ बोल रहे हैं, और अगर आपकी तरफ से है तो आपको ऐसा लग सकता है अगेन कि आप इस Relationship में इतना फेयर नहीं रह पा रहे हैं, Partner के साथ इतना फेयर नहीं रह पा रहे हैं। और अगर आपके Partner की तरफ से है तो आपको ऐसा लग सकता है कि भाई Partner आपके साथ Relationship के साथ फेयर नहीं है। जो भी हो, कहीं ब्रेकिंग फ्री का कार्ड कहता है जो भी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, लिमिट कर रही हैं, सफोकेट कर रही हैं, आप उन सब चीज़ों को तोड़ के उनमें से खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं। जो भी चीज़, फिर से मैं कहूँगी, आपको बांध रही है, आप उसको तोड़ के अपने आप को फ्री करना चाह रहे हैं। ये आपके थॉट्स भी हो सकते हैं, आपका बिलीफ सिस्टम भी हो सकता है, Partner की तरफ से कोई बात हो सकती है, Partner की तरफ से कोई बिहेवियर, कोई उनका एक्शन हो सकता है, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है। एंड अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है द डेविल, और ये कार्ड कहता है कि बहुत कंट्रोलिंग, बहुत डोमिनेटिंग आपके Partner जुलाई स्टार्टिंग में या जुलाई मंथ में रहते हुए दिख रहे हैं, अपने तरीके से चीज़ें करना चाह रहे हैं और हो सकता है कि बहुत ऑब्सेसिव, बहुत पॉजेसिव भी हो रहे हैं। डीपर लेवल के लिए टॉक्सिसिटी, नेगेटिव एनर्जी का कार्ड भी कहीं डेविल की ही एनर्जीज को कंफर्म करता है कि बहुत ज़बरदस्त एक नेगेटिव एनर्जी उनकी तरफ से रहती हुई दिख रही है।
माइंड में एक टॉक्सिसिटी रहती हुई दिख रही है। हो सकता है बहुत जेलस फील कर रहे हैं, बहुत अगेन जैसे मैंने आपको अभी बताया पॉजेसिव हो रहे हैं, छोटी-छोटी सी बातों पे आपके ऊपर डाउट कर रहे हैं, छोटी-छोटी सी बातों पे आप पे ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं और बहुत you know एक कंट्रोलिंग वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। एंड चीज़ों को लेकर बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं। Eight of wands and passion alive का कार्ड कहता है बहुत आपको लेकर एक एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है, कहीं पैशनेट फील कर रहे हैं और चीज़ों को फिर से मैं कहूँगी बहुत तेज़ी से आगे आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। एंड एंड जुलाई के लिए I know I feel seven of inspiration के कार्ड्स कहते हैं कि जो भी इशू, जो भी चैलेंजेस हो रहे हैं इस Relationship में, वो सबसे अपफ्रंट होके फाइट करने के लिए रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, किसी भी चीज़ से डर नहीं रहे हैं। हर हाल में जो उनको चाहिए आपसे इस Relationship से, वो चाहते हुए दिख रहे हैं और उसके लिए आउट ऑफ द वे भी जाते हुए दिख रहे हैं, उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव भी करते हुए दिख रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त एक विल पावर, डिटर्मिनेशन उनकी तरफ से रहती हुई दिख रही है। एंड कहीं देखिए थोड़ी सी पॉजेसिव, ऑब्सेसिव एनर्जीज भी रह सकती हैं। और अब देखते हैं लियोज़ की जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जुलाई स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है मैसेज, और ये कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक मन ही मन दूसरे जन से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। हो सकता है कि लियोज़ कुछ टाइम से आपके और आपके Partner के बीच में उस तरीके से इंटरेक्शंस नहीं हो रही थी, उस तरीके से बातचीत नहीं हो रही थी। अब देखिए फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। अगर you know आपके Partner से आपकी रोज़मर्रा में बात होती है तो पीछे हो सकता है बहुत कम हो रही थी, यानी कि जितनी होती है उससे काफ़ी कम रहती हुई दिख रही थी, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक उतना एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे और इन्हीं एनर्जीज में से बाहर निकलना चाह रहे हैं। और ये आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपके Partner के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है कि कहीं वो ये जो एक पैसिव एनर्जीज़ हैं जहाँ पर कुछ खास नहीं हो रहा है या उतनी इंटरेक्शंस नहीं हो रही हैं, या फिर जो भी जन विड्रॉ कर रहा है उसको थोड़ा सा पुश करके वापस चीज़ों को ट्रैक पे लाना चाह रहे हैं। एंड लवर्स का कार्ड कहता है कि मिड जुलाई काफ़ी अच्छा भी रहता हुआ दिख रहा है। एक पैशनेट एनर्जीज़ हैं, बहुत डीपर लेवल पे आप लोग एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, बहुत लव, केयर, प्यार, मोहब्बत एक दूसरे के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। फिजिकल इंटीमेसी भी मिड जुलाई में या जुलाई मंथ में आप लोगों के बीच में रह सकती है। एंड डीपर लेवल के लिए आई डोंट केयर का कार्ड कहता है कि जो भी चैलेंजेस हैं या फिर कुछ इश्यूज़ हैं, मसले हैं, या जैसे कि हमने देखा लियोज जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है, कहीं मिड जुलाई में ऐसा हो सकता है कि भाई किसी चीज़ की परवाह नहीं है, एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना है, एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करना है। तो बहुत एक you know beautiful energies mid July में खास कर रहती हुई दिख रही हैं। एंड एंड जुलाई के लिए रिलीज़ का कार्ड कहता है जो भी टॉक्सिक एनर्जीज़ हैं वो कहीं रिलीज़ होती हुई दिख रही हैं, जो भी इश्यूज़ मसले हैं उनको कहीं रिलीज़ कर रहे हैं, या फिर किसी चीज़ को अगर टाइटली पकड़ कर रखे हुए थे आप या आपके Partner, उसको let go करते हुए दिख रहे हैं। And queen of emotions reverse का कार्ड कहता है कि इमोशनल लेवल पे एक दूसरे से कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक प्यार मोहब्बत एक दूसरे के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था लियोज़ आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।